हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का Pkeducationcore पर। आज हम देखेंगे राज्यसभा के सभापति से संबंधित सारे महत्वपूर्ण फैक्ट। पिछले वाले वीडियो में मैंने Lok Sabha के अध्यक्ष, जो स्पीकर होता है Lok Sabha, उसके बारे में सारी बातें बताई हैं और किस तरीके से एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आज हम देखेंगे राज्यसभा का सभापति जो कि वाइस प्रेसिडेंट होता है और ये किस तरीके से पदेन सभापति है राज्यसभा का, उसके बारे में एक एक करके चीज सारी समझने की कोशिश करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देर किए हुए। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक अवश्य करें। चलिए शुरू करते हैं। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? राज्यसभा का सभापति जो होता है, जिसे हमने बताया था प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स जो होते हैं, पीठासीन अधिकारी, वो क्या होते हैं? सभापति कहलाते हैं। जैसे मैंने बताया था आपको कि Lok Sabha में क्या है, वहां का अध्यक्ष होता है, तो राज्यसभा में कौन है? राज्यसभा में है सभापति। कई बार यहां से क्वेश्चंस उठते हैं और ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण एरियाज है जहां से प्रश्न आसानी से उठ जाते हैं। देश का उपराष्ट्रपति, देखिए कौन है देश के उपराष्ट्रपति, आप बताएंगे। देश का उपराष्ट्रपति इसका पदेन सभापति होता है। तो कौन है हमारे वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इस समय पर? वेंकैया नायडू। जब उपराष्ट्रपति, मतलब अगर वेंकैया नायडू राष्ट्रपति के रूप में जब काम करेंगे या जब काम करता है, यहां पर बात करी जा रही है कि कोई भी उपराष्ट्रपति होगा जो जब राष्ट्रपति के रूप में काम करेगा तो वह राज्यसभा के सभापति के रूप में काम नहीं करेगा। ये कई बार क्वेश्चन स्टेटमेंट में पूछे जाते हैं कि जब एक जो पदेन सभापति है या जो राज्यसभा का सभापति है, जब वह राष्ट्रपति के रूप में काम करता है, क्योंकि वही क्या है, वही उपराष्ट्रपति है, तो जब वह राष्ट्रपति के रूप में काम करता है तब वह राज्यसभा के सभापति के रूप में काम नहीं करेगा। राज्यसभा के सभापति को हटाने की प्रक्रिया अगर देखें तो तभी राज्यसभा के सभापति को तभी पद से हटाया जा सकता है जब उसे उपराष्ट्रपति पद से हटा दिया गया हो। मतलब अगर वो सभापति पद से हटेगा तो वह उपराष्ट्रपति पद से भी हट जाएगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों क्या हैं, बराबर, यानी कि एक ही एक ही पद है ये। तो जब सभापति नहीं रहेगा तो उपराष्ट्रपति नहीं रहेगा, और अगर उपराष्ट्रपति नहीं रहेगा तो सभापति भी नहीं रहेगा। पीठासीन अधिकारी के रूप में सभापति की शक्ति व कार्य Lok Sabha के अध्यक्ष के समान ही होते हैं। पिछले वीडियो में मैंने एक एक पॉइंट बताया है कि Lok Sabha के अध्यक्ष के क्या काम होते हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, अगर आपने पुराने वीडियो को देखा है तो कम से कम आप हमें पाँच से चार से पाँच कार्य Lok Sabha के अध्यक्ष के बताएंगे कि वो क्या काम करते हैं।
हालांकि लोकसभा अध्यक्ष के पास दो विशेष शक्तियां होती हैं। देखिए बात कितनी महत्वपूर्ण कही जा रही है, कहा जा रहा है कि दो विशेष शक्तियां हैं। जिन लोगों को पीडीएफ चाहिए है वो मुझसे टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं, Pkeducationcore के नाम से आप जाएंगे और वहां पर आपको मिल जाएगा। और ये जितना भी मैं मैटर लेती हूँ ये सारा का सारा एम Laxmikanth से सर की बुक से है, आप देख सकते हैं। तो दो विशेष शक्तियां हैं जो सभापति के पास नहीं है। देखिए बात करी जाए, अगर आपसे कंपैरिजन पूछा जाए या आपके मेंस में क्वेश्चन आता है कि जो लोकसभा का अध्यक्ष है और सभापति जो है उसके बारे में अगर आपसे पूछा जाता है तो आपको अगर तुलनात्मक आंसर देना है तो ये छोटे-छोटे से जो पॉइंट हैं ये आपको बहुत ज़्यादा मार्क्स दिलाएंगे और आपको याद रखने वाली बात है। तो दो विशेष शक्तियां कौन-कौन सी हैं जो सभापति के पास नहीं होती हैं और लोकसभा के अध्यक्ष के पास होती हैं। तो देखिए देखते हैं। पहला तो है लोकसभा अध्यक्ष यह तय करता है कि कौन सा विधेयक धन विधेयक है और ये फिर नहीं है। मतलब कोई भी विधेयक जो आया है वो विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका अंतिम निर्णय कौन लेता है? वो लेता है लोकसभा का अध्यक्ष। जो लोकसभा का स्पीकर होगा या जो अध्यक्ष है वो क्या करेगा, वही किसी भी विधेयक को जो विधेयक प्रस्तुत किया गया है सदन में, लोकसभा में, और इसके बारे में पूरी डिटेल में आगे बताऊंगी, अभी सिर्फ इतना बताती हूँ कि लोकसभा जो धन विधेयक होता है उसके बारे में राज्यसभा के लिए भेजा जरूर जाता है राज्यसभा में संस्तुति के लिए, लेकिन राज्यसभा उसे पारित करे या ना करे या उसमें संशोधन करे, ये लोकसभा में अपने हिसाब से पारित हो जाता है। पूरी चीजें डिटेल में हम आगे डिस्कस करेंगे जब हम आपको बताएंगे कि धन विधेयक और वित्त विधेयक में क्या-क्या अंतर है। तो ये बात अभी आप समझ लीजिए कि ब-, कोई विधेयक अगर धन विधेयक है तो जिसका निर्णय अगर लोकसभा के अध्यक्ष ने दे दिया तो वही निर्णय क्या होगा, अंतिम हो जाएगा। लोकसभा अध्यक्ष जो होता है संसद की संयुक्त बैठक का पीठासीन अधिकारी होता है। जब लोकसभा में, मैंने बताया था पिछले videos में भी कि कब लो-, संसद की जो बैठक होती है किन किन विधेयकों के लिए ये क्या होती है, संयुक्त बैठक को आहूत कौन करता है, राष्ट्रपति करता है। उसकी अध्यक्षता कौन करता है, वो करता है लोकसभा का अध्यक्ष। लेकिन जब लोकसभा का अध्यक्ष नहीं होता है तब कौन करता है, तब करता है उपराष्ट्रपति, मतलब, अ, राज्यसभा का सभापति। तो उस समय तक जब तक ये अवेलेबल है तब तक ये नहीं करेंगे, आ, सभापति नहीं करेंगे। तो संसद की संयुक्त बैठक का पीठासीन अधिकारी होता है। अध्यक्ष के विपरीत अगर देखा जाए, अध्यक्ष क्या होता है, सदन का सदस्य होता है। अध्यक्ष जो, जैसे लोकसभा का अध्यक्ष है तो यह लोकसभा का क्या हो जाएगा, लोकसभा का ये अध-, सदस्य होगा। लेकिन सभापति क्या होता है, सभापति सदन का सदस्य नहीं होता है। देखिए ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण पॉइंट है, मैं बार-बार आपको बोल रही हूँ कि जो उपराष्ट्रपति कह लीजिए या सभापति कह लीजिए, ये सदन के सदस्य नहीं होता है, ये किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है। जिस सदन में ये बैठा है राज्यसभा का, वहां का सदस्य ये नहीं हो गया। परंतु अध्यक्ष की तरह सभापति भी पहली बार मत नहीं दे सकता। जब मतों की गणना चलती है तो पहली बार में ये मत नहीं देते हैं, लेकिन बराबर अगर मतों की स्थिति आ गई, सपोज करिए मत पड़ रहे हैं और अगर ये दोनों बराबर हो गए, टाई हो गया, तो क्या करेंगे, तो ये अपना मत दे सकते हैं, उससे पहले मत नहीं दे सकते। उपराष्ट्रपति को सभापति पद से हटाने का संकल्प अगर विचाराधीन है तो, मतलब उपराष्ट्रपति जो है पद है को सभापति पद से हटाने का संकल्प विचाराधीन है तो वह राज्यसभा की पीठासीन अधिकारी नहीं होगा। तब वह क्या होगा, राज्यसभा का पीठासीन अधिकारी नहीं होगा। हालांकि वह सदन में उपस्थित रह सकता है और बोल भी सकता है और सदन की कार्यवाही में हिस्सा भी ले सकता है। अगर कोई व्यक्ति है, सपोज करिए अगर मैं बात करूं इस समय पर आपके लिए वेंकैया नायडू की, तो अगर ये इनके सभापति पद से हटाए जाने के लिए संकल्प अभी विचाराधीन है, अभी पारित नहीं हुआ है, विचाराधीन है, तो ये क्या करेंगे, ये इसके पीठासीन अधिकारी नहीं रह जाएंगे और सदन में ये उपस्थित भी रहेंगे और बोल भी सकेंगे और सदन की कार्रवाइयों में हिस्सा भी ले सकेंगे, लेकिन क्या करेंगे, अपना ये वोट नहीं डाल पाएंगे, तो ये मत नहीं दे सकते हैं। जबकि लोकसभा अध्यक्ष पहली बार मत दे सकता है, उसे हटाने का संकल्प विचाराधीन हो <coughs> तो वो क्या कर सकता है, वो मत दे सकता है, लेकिन अगर उसे हटाने का संकल्प क्या है, विचाराधीन है, तो वो बराबरी के टाइम पे फिर नहीं दे पाएगा। तो ये आपको मुझे लग रहा है कि शायद बात समझ में आई होगी। अब देखते हैं अध्यक्ष की तरह सभापति का वेतन और भत्ते, कई बार क्वेश्चन यहाँ से भी पूछे जाते हैं, तो ये किस पर आधारित होते हैं, ये होते हैं संसद की ही निर्धारित करता है और संसद की संचित निधि पर ही, जो भारत की संचित निधि है उसी पर भारित होते हैं, मतलब वही पेमेंट करता है। वह भारतीय संसदीय समूह के पदेन अध्यक्ष के रूप में कार्य करता है। कौन काम करता है, तो ये भारत के संसदीय समूह के पदेन अध्यक्ष जो होते हैं उसके रूप में काम करता है, करता है, जो कि भारत की संसद और दुनिया की संसद के बीच एक कड़ी का काम करता है। जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है तो उसे सभापति से कोई वेतन या भत्ता नहीं मिलता है, क्योंकि इस अवधि में वो राष्ट्रपति वाले वेतन और भत्ते का लाभ ले रहा होता है। उसे सारे के सारे काम क्या हो जाएंगे, जो भी राष्ट्रपति करता होगा या जो भी राष्ट्रपति को लाभ मिलते होंगे वो सारे के सारे किसे मिलने लगेंगे, सभापति को, मतलब उपराष्ट्रपति को। अब देखते हैं राज्यसभा का उपसभापति। राज्यसभा में उपसभापति क्या है, अपने सदस्यों के बीच से स्वयं अपना उपसभापति चुनती है। देखिए सभापति जो है वो सदन का सदस्य नहीं है, लेकिन उपसभापति क्या है, सदन का सदस्य होता है। जब किसी कारण से उपसभापति का स्थान रिक्त हो जाता है तो राज्यसभा के सदस्य अपने बीच में से नया एक सभापति चुन लेते हैं। मतलब जब तक उपसभापति कब चुना जाएगा, जब जाहिर सी बात है सभापति नहीं होगा तो क्या करा जाएगा, एक उपसभापति चुन लिया जाएगा।
उपसभापति अपना पद निम्न तीन में से किसी एक कारण से छोड़ सकता है। कैसे छोड़ सकता है? यदि राज्यसभा से उसकी सदस्यता समाप्त हो जाए, जैसे कि मैंने बताया कि वो सदन का सदस्य होता है, तो अगर उसकी सदस्यता समाप्त हो जाएगी तो वो हट जाएगा। यदि वह सभापति को अपना लिखित इस्तीफा सौंप दे, जाहिर सी बात है अगर वो अपना इस्तीफा दे देगा तो वो समाप्त हो जाएगा। यदि राज्यसभा में बहुमत द्वारा उसको हटाने का प्रस्ताव पास हो जाए, इस तरह का, का कोई भी प्रावधान जो किया जाता है, जैसा कि राष्ट्रपति के बारे में भी मैंने आपको बताया था कि उनको कुछ समय पहले सूचना देनी होती है, आप बताएंगे उनको कितने समय पहले सूचना देनी होती है, तो 14 दिन के पूर्व नोटिस के बाद ही दिया जा सकेगा। उपसभापति सदन में सभापति का पद खाली होने पर सभापति के रूप में कार्य करने लगते हैं। सभापति की अनुपस्थिति में भी वह क्या करते हैं, वह बतौर सभापति काम करते हैं। दोनों ही मामले में उनके पास सभापति की सारी शक्तियां होती हैं। इस बात पर ध्यान दिया जाना चाहिए कि उपसभापति सभापति के अधीनस्थ नहीं होता है। मतलब जैसा नहीं है कि उपसभापति जो है वो उसके नी, किसके नीचे आ रहा है, सभापति के, ऐसा नहीं है। तो सीधे ये क्या होता है, राज्यसभा के प्रति सीधे उत्तरदायी होता है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट है मुझे लगता, और कई बार अगर अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं तो यहाँ से पूछे जा सकते हैं कि जो राज्यसभा का सभापति होता है या उपसभापति है वो किसके प्रति उत्तरदायी है, तो सीधे के सीधे किसके प्रति उत्तरदायी है, यही है राज्यसभा के प्रति। जैसे मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है, लोकसभा के प्रति, उसी तरीके से राज्यसभा का जो उपसभापति है वह उत्तरदायी होगा राज्यसभा के प्रति। सभापति की तरह ही उपसभापति भी सदन के कार्यवाही के दौरान पहले मत नहीं दे सकता है। दोनों के मत बराबर या वोट पड़ने की स्थिति में वह निर्णायक मत दे सकता है। यह भी उल्लेखनीय है कि जब उसे हटाने का प्रस्ताव विचाराधीन हो तो वह सदन की कार्रवाई में पीठासीन नहीं होता, जैसा कि सभापति नहीं होता है। भले ही वह सदन में उपस्थित हो, लेकिन वो क्या करेगा, पीठासीन अधिकारी नहीं रहेगा। जब सभापति राज्यसभा, ये प्रिसाइडिंग ऑफिसर के बारे में मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया है, इसलिए मैं बार-बार यहाँ पर हर चीज़ को एक्सप्लेन नहीं करूंगी। आप जाके पुराने वीडियो देख सकते हैं, आपको वहाँ पर पता चल जाएगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक अवश्य कर दें। तो जब सभापति राज्यसभा की अध्यक्षता करता है तो उपसभापति एक साधारण सदस्य की तरह होता है। वह बोल सकता है, कार्यवाहियों में भाग ले सकता है, मतदान की स्थिति में भी वह मत दे सकता है। सभापति की तरह ही उपसभापति भी नियमित वेतन भत्तों का अधिकारी होता है। उसे संसद द्वारा तय किया गया वेतन भत्ता मिलता है, जिसका भुगतान कौन करता है, भारत की संचित निधि के द्वारा भुगतान किया जाता है। राज्यसभा के जो नियम है उनके तहत अगर हम देखेंगे, सभापति इसके सदस्यों के बीच से उपसभापतियों को मनोनीत करता है।
सभापति एवं उपसभापति की अनुपस्थिति में इनमें से कोई भी सदन की अध्यक्षता कर सकता है। जब दोनों ही पद नहीं है, ना सभापति है ना उपसभापति है, तो उन्हीं में से किसी एक सदस्य को चुन लिया जाएगा। उस समय उसे सभापति के समान ही अधिकार एवं शक्तियां प्राप्त होंगी। जाहिर सी बात है, जब मेन मुखिया नहीं है तो उसके स्थान पर अगर किसी को चुना जाएगा तो वही वो सारे कार्यों का वहन करेगा। जब पैनल में से कोई उपसभापति भी उपस्थित ना हो तो दूसरा व्यक्ति जिसे सदन में निर्धारित किया गया हो बतौर सभापति के कार्य करता है। यह स्पष्ट करना आवश्यक है कि पैनल सदस्य पैनल का सदस्य उस कार्यवाही का संचालन नहीं कर सकता जब सभापतियों उपसभापति का पद रिक्त होता है। क्या नहीं कर सकता? पैनल का सदस्य उसकी कार्रवाइयों का संचालन नहीं करता है। इस समय वह सभापति का दायित्व तो होता है कि वह उपसभापति की नियुक्ति करे। इस रिक्त स्थान को भरने के लिए जितना जल्द हो सके जल्द चुनाव कराया जाए। सीधी सी बात है, उपराष्ट्रपति का चुनाव जब अगर पद खाली है तो एक लिमिटेड टाइम तक ही खाली रहता है, उसके बाद क्या होता है, चुनाव दोबारा करा लेने चाहिए ताकि उन स्थानों को भरा जा सके। ये पूरा वीडियो था जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया और मैंने आपको बताया कि किस तरीके से उपराष्ट्रपति का पद कितना महत्वपूर्ण है और वो राज्यसभा के पदेन सभापति के रूप में काम करता है, क्या-क्या उसके अंदर constitution में, हमारे constitution में प्रावधान किए गए हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ Like करें, Share करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe करें और टेलीग्राम पर भी हमें ज्वाइन कर लें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, नमस्कार।